हेलो फ्रेंड्स कैसे हो वोप आप सब अच्छे होंगे स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल में आज संडे स्पेशल में बढ़ते हैं पहली पोस की तरफ तो पहली पोस आप देख रहे हैं दीन दयाल उपाद्य गौरपूर उनिवरसिटी में तो यहां पर असिस् से हेह सिस्टार्ट है तो हग इसमें क्यम्ष्ट्य की बात करूं Diolin के डौघ कर इसको चेक कर सकते हैं इसी तरफ न जाने में पोस्ट के स्टार्ट है टैने तो बात करूं तो chemistry में दो सीटे हैं इसमें और इसी में एक assistant professor की vacancies हैं इसमें grade पे 7 level 10 है और chemistry की post इसमें भी एक है और यह जो one post है इसमें according to decision of honorable high court तो यह थी कुछ professor assistant professor associate professor की vacancies आईए बढ़ते है next vacancy की तरफ यह है electronic corporation of india limited हैदरावाद में हैं तो इसमें scientific assistant की post है और junior artist की है तो आप उसमें आप देखिए जो scientific assistant है उसमें chemical domain के लिए 6 सिर्टे हैं तो इसकी qualification की तरफ बढ़ते हैं तो अगर qualification में देखें तो यहां background physics chemistry math वाले तो आप इस पोस्ट के लिए apply कर सकते हैं आईए बढ़ते हैं next vacancy की तरफ यह एम से all indian institute of medical science अंसारी नगर तो इसमें जो यहां पर project आ रहता है dbt funded project है इसमें जो qualification है candidate के पास msc होनी चाहिए physical science लिखा है या chemical science तो इसमें आप और आपके पास जो qualification chemical science के साथ आपकी 60% marks आने चाहिए master's degree में और अगर आपके पास CSR, ICMR, UGC net किसी के भी आपने qualified किया है तो आप उसको apply करेंगे वो भी यहां पर eligible है और आपको जो stipend मिलेगा 31,000 लास डेट इसकी 31 माई है आईए बढ़ते अगले project की तरफ यह ICR पूने में है तो यह ICR पूने में एक project की वेकिंसी है इसमें अगर बात करू qualification तो MSC chemistry है 70% marks आपके आने चाहिए और अगर आपका अगर आपका net नहीं qualified तो भी आप apply कर सकते हैं आपको 25,000 मिलेंगे HR के साथ और अगर qualified है तो आपको 31,000 मिलेंगे और इसको apply करने की last date है 15 June 2021 आईए बढ़ते है नेक्स वेकिंसी की तरफ यह National Institute of Pharmaceutical Education and Research Goharty यह पर्मेंट पोस्ट है यह टीचिंग की पोस्ट है तो असेशेट प्रॉफिसर की है लेवल 13 है इसमें कह रहा है पी एजडी आपके पास या तो chemistry के साथ होनी चाहिए तो chemistry जो है उसमें भी specialization दे रहा है computational chemistry, bio informatics और इन सब चीज़ के आपके पास knowledge होनी चाहिए और चार-पास साल का आपके पास experience होना चाहिए और अगर इसी में दूर सी वेकिंसी की बात करूँ वो है assistant professor की जो grade level आप देख रहें 12 है 78,000 से starting है कोई salary और अगर पी एजडी आपके पास chemistry के साथ expertise होनी चाहिए इन सेम मतलब competition chemistry, informatics और experience होना चाहिए आईए बढ़ते हैं कुछ vacancy की तरफ और तो यह पहली vacancy आप देख रहे हैं पंडे दीन दयाल petroleum university तो यहाँ पर project की vacancy है तो इसमे qualification क्या है मसी के मस्टी होना चाहिए material science नानो साइंस वाले बच्चे अपलाई कर सकते हैं और इसकी duration की जो लाजडे अगर में इंटर्वी इसका होना है तो अगर इसमें qualification की बात करूं तो जनरली quality control में बीसी chemistry मांगते हैं तो आप यह देख सकते हैं यह पर बीसी chemistry दिखाया है और आप इसको अप्लाई कर सकते हैं अगर आप इसमें इंट्रेस्टेड है आईए बढ़ते हैं नेक्स वेकेंसी की तरफ यह है इंडियन इंस्टूट आफ टेक्निलोजी खड़कपुर तो यहां पर रिसर्च की वेकेंसी हैं तो मैं आपको दिखाता हूं डिफरेंट डिपार्टमेंट्स में हैं जैसे मैकनिकल इंजिरिंग केमिकल पर हम केमिस्टी की बात करें तो केमिस्टी में अगर हम पढ़ते हैं यह प्रोजेक्ट एसिस्टेंट रिसर्च का तो इसमें आप देख सकते हैं तो यह जो है यहां पर लिखा हूँ है यहां पर आपके पास गेट का स्कोर कार्ड है वो भी ल के लिए मोर अपडेट्स के लिए आपको मिलती रहेंगी थैंक यू फॉर वाचिंग